Hello students, a very good morning. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. How are you students? I hope you all are fine. Today I am going to take up subject Hindi. Hindi में आज हमारा है पाठ दस। पाठ दस का नाम है आना जाना। तो बेटा सबसे पहले आप हिंदी की बुक के पेज नंबर सिक्सटी फाइव को ओपन कीजिए और जैसे जैसे मैं रीड करूँगी आप मेरे साथ वैसे वैसे ही रीड करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, और मैं आपको समझाऊंगी भी। सो स्टार्ट करते हैं। क्या आप जानते हैं अच्छे आचरण और स्वागत सत्कार के द्वारा आगमन को मधुर बनाया जा सकता है। प्रस्तुत कविता के माध्यम से बताया गया है कि हमें घर आए मेहमानों के साथ किस तरह का व्यवहार करना चाहिए। इस चैप्टर में आपको ये दिया गया है कि हम अपने आ, अपने मतलब मेहमानों के साथ आए हुए तो किस तरीके का व्यवहार करना चाहिए, ये इसमें बताया गया है। जब भी कोई घर पर आए हाथ जोड़कर शीश झुकाए, जब भी कोई घर पर आए स्वागत कहकर अंदर ले जाएं, जब भी कोई घर पर आए आसन दे सादर बैठाएं। इसमें ये बताया गया है कि जब भी कोई आपके घर पर आता है तो आपको उसको हाथ जोड़कर शीश नमन करना चाहिए और जब भी कोई घर पर आए तो स्वागत कहकर अंदर ले आए। जब भी कोई घर पर आए आसन दे सादर बैठाएं, मतलब जब कोई घर पर आता है तो हमें हाथ जोड़कर उसको नमस्ते करना चाहिए, उसका स्वागत कहकर उसको अंदर बुलाना चाहिए और आसन मतलब उसको बिठाकर और उसको आदर के साथ बैठाना चाहिए। ठीक है। सेकंड लाइन, जब भी कोई घर पर आए ठंडा पा ठंडा शीतल जल पिलवाएं, जब भी कोई घर पर आए खाना पीना भी करवाएं, जब भी घर पर आए मीठा बोले बात चलाएं। मतलब इसमें जब भी कोई आपके घर पे आता है तो आप उसको ठंडा पानी देंगे, शीतल जल साफ। जब भी कोई घर पर आएगा तो आप खाना पीना भी करवाएंगे और जब भी कोई घर पर आए मीठा बोले और बात चलाएं। किसके सामने हाथ जोड़कर शीश झुकाने को आ गया है? मेहमानों के सामने। ओके, उसके बाद घर आए मेहमान को किस प्रकार बोलना चाहिए? उसके साथ मीठा बोलना चाहिए। जब भी कोई घर से जाए उठ दरवाजे तक पहुंचाए, जब भी कोई घर से जाए कहना सीखे फिर से आए, जब भी कोई घर से जाए फिर से झुककर शीश नवाए, जब भी कोई घर से आए जाए आना जाना मधुर बनाए। मतलब अभी तक तो हमने उनको बुलाया, अब हम उन्हें जाने के लिए क्या कहेंगे कि जब भी वो घर से जाएंगे तो उनको दरवाजे तक हम छोड़ कर आएंगे और जब भी हम घर पर से जाएंगे तो उनसे फिर उनसे कहेंगे कि आप फिर से हमारे घर आना। और जब भी कोई घर से जाए फिर से झुककर शीश नवाए, फिर एक बार फिर से शीश नवाएंगे और जब भी कोई घर से जाए आना जाना मधुर बनाए। ठीक है, घर आए मेहमान को क्या कहकर विदा करना चाहिए कि फिर आने के लिए कहेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आपको समझ में आ गई होगी पोएम बहुत अच्छी है, इंटरेस्टिंग है। पोएम का नाम है आना जाना। ओके, आपको क्या करना है, अपनी इस पोएम की दस लाइनों को चैप्टर का नाम डालकर और आना जाना डालकर, चैप्टर का नाम और चैप्टर मतलब चैप्टर नंबर और उसके बाद इसकी दस लाइनें लिखना है और साथ में इस पोएम को याद भी करना है। ओके स्टूडेंट्स, सो आपको इसकी Exercise जो है वो नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे। Okay, thank you so much. Stay home, stay safe. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।